Hello friends, welcome back to my channel आज के इस वीडियो में हम YouTube से related एक नया चैनल हम कैसे create करें उससे related हम आपको information देने वाले हैं step by step process मैं सारा बताऊंगे कि किस तरीके से आप अगर नय हैं और एक नया चैनल create करना चाहा रहे हैं तो कैसे आप क्या-क्या चीजे फॉलो करें और कैसे आप नया चैनल create करें तो इस मेरे इस वीडियो में end तक बने रही है सबसे पहले आप browser open करेंगे और URL में type करेंगे www.youtube.com YouTube के open होते ही आप top right corner में देखेंगे तो sign in को option आएगा तो आपको इस sign in पे click कर देना होगा इस sign in पे click करने के बाद आपको login page open हो करके आ जाएगा तो अगर आपके पास already google account या gmail address है और आप उसी gmail account से YouTube account बनाना चाहते हैं तो directly यहाँ पे type करके login कर लिजे अगर अभी तक आपके पास कोई gmail account नहीं है तो directly यहाँ पे create account पे click करके आप नया account बना सकते हैं आपको अलग से बनाने की कोई जरूवत नहीं है एक चीज़ और बता दें कि create account पे click जब भी आप करते हैं तो आपके पास दो option आता है दो type के channel हैं जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए पहला है for myself यह आपके personal gmail account या personal google account से linked होता है और सिर्फ आप ही इसे access कर सकते हो या सिर्फ वही access कर सकते हैं जो इस account में email id और username और password से login करते हैं सिर्फ वही manage कर सकते हैं जो second type का channel है वो है to manage my business इसके थुरू आप अपने channel पे दुसरे google account या दुसरे बंदे को as a channel manager assign कर सकते हो और आपको उनको उनको personal detail जैसे की login id पासवर्ट देने की भी जरूरत नहीं है आप जस्ट उनको access दे रहे हो कि वे आप अपने username, id और password से login करके आपके account को access या manage करें दोनों में यही difference है और बस benefit यहीं मिलता है कि to manage my business वाल account में अगर आपका channel बहुत ज़्यादा grow कर जाता है बाद में और आप खुद अकेले handle नहीं कर पा रहे हो तो आप multiple persons से इसे channel manager बना करके आप handle करवा सकते हो एक और चीज़ बता दू कि आप इन में दोनों में से कोई एक साभी select करते हो तो आप path में switch नहीं कर सकोगे for myself select करोगे तो business में switch नहीं कर पाऊगे और to manage my business में करोगे तो myself में switch नहीं कर पाऊगे तो आप इन दोनों में से कोई एक ही select करो और मैं यहाँ पे for myself वाला select कर रही हूँ because to manage my business वाले में आपको बहुत सारा data चाहिए होता है business account से related तो फिर यहाँ management तो myself वाले में मैंने select किया next यह वाला page open हो करके आएगा यहाँ पे आपका नाम टाइप करना है आपके पास अलड़ी email address होगा तो email address टाइप करीगा नहीं है तो create करीगा और password डाल करके confirm करके आपको next पे click करना है तो मैं यहाँ पे type करके दिखा देती हूँ first name जैसे कि मैंने अपना डाला last name डालेंगे इसके बाद email address पे आएगे तो आपके पास already है तो आप यहाँ पे type कर देख नहीं है तो इस create a new email address इंस्टेट पे click करना है आपको और यहाँ से आप directly एक निया email account create कर लेंगे ग्मेल अकाउंट create कर लेंगे तो उसके बाद username जब आप click करेंगे तो आपके पास आएगा कि username डालें तो username आपने कुछ सोचा होगा तो आप type करें यहां मैंने normally अपना पूरा नाम डाल दिया रुना राशित उसके बाद बाहर कहीं click करेंगे तो अगर आपका यह username available है तो दे देंगे नहीं है तो क्या क्या available है उस नाम को आप डाल सकते हैं तो वो options देंगे उसमें से आप कोई सिलेक्ट कर सकते हैं यहां पर खुद से मैं प्राई कर सकते हैं फिर यहां पर आप पासवर्ड सेट करें पासवर्ड आपका आठ से ज़्यादा characters होने चाहिए उस पासवर्ड में और उसके बाद next वाला button क्लिक कर देंगे next वाले टैप को क्लिक करते ही आपको जो आपके पास जो विंडो उपन हो करके आएगा वो यहां पर फोन नमबर जो कि ऑप्षनल है वो recovery detail होता है कि कल को आप अपना यह सारा पासवर्ड यूट्यूब का यह इस वाले जीमेल अकाउंट का पासवर्ड वगरा वो भूल जाते हैं तो किस account में सारा detail जाएगा तो यहां पर आप अपना phone number, email address gender और date of birth डाल करके next करेंगे next करते ही जो विंडो उपन होगा वो verification code आपके mobile पे send करेगा तो वो मैंने hide कर दिया है उसके बाद आप वो verification code डालेंगे उसके बाद यह वाला window open हो करके आ जाएगा तो यहां पर yes I am in पर आपको click करना है और उसके बाद agreement policy कुछ होगा I agree पर आपको click करना है तो यहां पर आपके account से YouTube पर login हो गए हैं आप खुद के account से जो आपने create किया है जिस email id से उसके बाद आप यहां पर next created channel पर जाना है क्योंकि आपको अभी तक channel आपने अपना create नहीं किया आपने सिर्फ login किया है created channel पर जाने के बाद option आएगा use your name और use a custom name तो जहां आपको अपना channel name देना है तो आप custom name पर select करें और select करने के बाद यहां पर एक channel name दे दियान रहे हैं यह सारी चीज़ें आप बाद में भी change कर सकते हैं इसके बाद आप यहां पर create पर click कर दें इसके बाद जो window open हो करके आएगा वो step का है यहां पर जितने भी चीज़ें आ रहे हैं अपलोड पिक्चिर यह सारी चीज़ें आप बाद में जरूर चेंज कर सकते हैं तो यहां पर आप अपना चैनल का लोगो डाल सकते हैं यह अपना खुद का फोटोग्राफ डाल सकते हैं उसके बाद description है description डालते हैं उसके बाद यह लिंक टो वेबसाइट है आपका अपना वेबसाइट है वोड लिंक कर दें यह फेस्बुक का यूरल डाल दें यूरल का क्या प्रोसेस हैं simply आपका जो भी वेबसाइट है या फेस्बुक वगरा का लिंक है उपर यूरल को स्लेक्ट करें कॉपी करें और यहां पर डाल दें वैसी फेस्बुक, इंस्ट्रग्राम और ट्विटर आईडी आप डाल सकते हैं सिर्फ प्रोफाइल लेम आप आगे एड कर दें बाकी सारी चीज़े यहां पर दिया है और उसके बाद सेवन कंटिन्यू करतें अगर आपको अभी नहीं डालना है अपके बीडिव लेटर पे क्लिक कर सकते हैं आपकी चैनल अब क्लिक होकर करके आ गया है यहाँ पर सब्सक्राइबर कंट लिखेंगे और यहां से आप video अप्लोड कर सकते हैं अप्लोड करने का प्रोचर्टर MA कॉर्चाँ सिंपल है अप्लोड पे क्लिक करए और यह आपका फाइल लोड होने लगेगा उसके बाद यह अपलोडिंग और प्रोसेसिंग जब तक होगा तब तक आप यह सारी डिटेल्स चेंज कर सकते हैं टाइटेल, डिस्क्रिप्शन, थम्नेल, यह सारी चीजें टैक्स वगेरा बाद में अराम से एड कर सकते हैं यह मैं आपको डिटेल में बाद में बताऊंगे फिर से आप यही पे अगर जाएंगे तो यहाँ पे एक योट्यूब स्टूडियो का उप्शन आ रहा है योट्यूब स्टूडियो से आप अपने चैनल को मैनेज कर सकते हैं एक एप भी आता है YouTube Studio का, वो आप अपने फोन में इंस्टॉल कर लेंगे, तो आप अपने फोन पे ही ये सारे डेटा, आपका subscriber count, अपने dashboard से related की analytics क्या है, revenue क्या है, ये सारे चीज़ें आप देख सकते हैं, यहीं पर एक monetization करके tab है, इस monetization tab को आपको अभी click करना है, अगर तो यहां पर you are not eligible for monetization, because आपका location वगरा यहां पर update नहीं हुआ है, तो आप यहां पर update location जो आ रहा है, उस पर click करें, उसको click करने के बाद जो window open होता है, उसमें आप यहां पर country of residence, ये सारे चीज़ें और keywords, keywords क्या है, keywords में यहां पर आपको जो channel जिससे related है, इसका आप 5, 6, ये साथ, जितने भी keywords, जैसे suppose cooking से related है, तो cooking, reviews है, तो reviews related, ये सारे चीज़ें आप डाल दें, technical reviews, technical, branding, ये सारे चीज़ें आप यहां पर keywords में डाल दें और फिर जाकर के save कर दें, और जैसे page refresh होगा, तो ऐसे ये open होकर क्या जाएगा, ये क्या है मैं बता दूँ, ये channel का requirement है कि आप कब monetization के लिए eligible हो, जैसे यहां पर दिखा रहा है कि 0 subscribers और ये यहां पर घरी का कांटा के तरह दिखा रहा है और 0 public watch hours, तो आपको बता दूँ कि आपको यहां पर 1000 subscribers और 4000 watch hours पूरे 365 days में complete होना चाहिए, तभी आपका channel monetization के लिए आप apply कर सकते हो, ठीक है, यहां मैंन चैनल अब ready है, यहां पर फिर से हम देखेंगे, तो यहां पर देखते है, customized channel पर जब हम जाते हैं, यह सारी चीज़े बात किये, मतलब आप upload इतने में भी आप upload कर सकते हो, बट अपने channel को और decorate करना है, तो customization पर जाएं, यहां पर channel trailer डाले, feature video डाले, returning subscribers के लिए, और यह सार चीज़ें मैं detail में आपको different video में बताऊंगी, इसके लावा आप अपने channel में जैसा कि मैंने बताया था कि logo और channel art भी डाल सकते हैं, logo का ऐसा scene है कि logo create करना पड़ेगा, आपको कैसे create कर सकते हैं, मैं powerpoint में बताऊंगी आपको कि logos और channel art कैसे create करेंगे, वो भी आप देख सकते हैं, इसके लावा आगे में आपको tutorials देते रहोंगी, step by step सारी चीज़ें जिते भी requirement है, मैं आपको explain करते रहोंगी, और अगर आपको मेरा ये video पसंद आया हो, तो मेरे video को like करें, share करें और मेरे channel को subscribe करना ना भूले, thanks for watching my video